नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी येट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दस, ग्यारा और बारो मई तुला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुश खबरी लेकर आये हैं जिनने सुनकर आप सभी के होस उड़ जाएंगे जहां दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सभी मिशना करें थोड़ा सभी इसकिपना करें और इन्हें सुरू से लेकर आंत तक देखें क् अगले तीन दिनों के अंदर से महादेव आएंगे आपके घर जहां दोस्तों लेकिन दोस्तों यह समय में एक गलती भूल कर भी मत्र करना जहां दोस्तों वरना साथ जन्मों तों आप पस्ता आते रहा जाओगे कि हे राम हमसे यह कौन सी भूल हो गई हमसे कौन सी गलती हो गई थी जिहां दोस्तों तो दोस्तों हम आग से भी को बता दें कि भगवान सबी के घर नहीं आते हैं उन्हें के घर आते हैं जिनके अच्छे कर्म अच्छे धर्म होते हैं जो लोग भगवान के सच्चे भक्त होत हैं हाला कि दोस्तों या बात सच है कि भागवान साथ छार दर्शन नहीं देते लेकिन दोस्तों भेश बदल कर संकेत दे कर उनको मदद जरूर करते हैं जहां दोस्तों और आने वाले या तीन दिनों की अंदर भी आप से भी के जीवन काल में कुछ एसे ही महत्यपुन घटना होने वाले हैं जो कि भागवान भोलेनात के दर्शन आपको होगा बस आपको पहचाने की जरत होगी और कुछ विशेश बातों को ध्यान रखने की आवसकता होगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सभी जानकरियां बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है और जोतिस सास्तरों के अनुसार हम सभी विधी विधान से इस वीडियो में बताने वाले हैं कि दोस्तों कौन से संकेत आपको आने वाले या तीन दिनों की अंदर मिलने वाले हैं भोलेनत आपको कौन-कौन सी बड़ी खुश खबरियां देने वाले हैं और आपको इन द सुधार होंगे तो दोस्तों आन तक देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो विक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेगा दोस्तों गुरुजी का और भगवान महाकाल का सीधा आशिरवात पाएगा तो दोस्तों जरूर लिखें और एक्चा सकती जागरित करेगी कि एक बार की खता है देव रिसी नारत और रिसी अंगारा कहीं जा रहे थे रास्ते में उनकी नजर एक मिठाई की दुकान पर पड़ी दुकान के नजदी की जोटी पतलों का धेर लगा हुआ था वो जोठन को खाने के लिए जैसे ही एक कु कुटा आता है वैसे ही उस दुकान का मालिक उसको जोर से डंडा मारता है डंडे की मार खाकर कुटा चीकता हुआ वहां से चला जाता है ये दिर से देखकर देव रिसी को हंसी आ गई रिसी अंगारा ने उनसे हंसी का कारण पूछा नारत बोले है रिसीवर यह दुकान पह पुत्र है देखें जिसके लिए उसने वेसुमार धन इकठा किया आज उसी के हाथों से उसे जूठा भोजन भी नहीं मिला कर्म फल के इस खेल को देखकर मुझे हासी आ गई मनसुको अपने सुब और असुब कर्मों का फल जहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से सामत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं तो आये दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि अतीन दिनों के अंदर भगवान भोलनात आपको कौन से संकेर देने वाले हैं कौन से साबधानियां आपको इन दिनों में रखने होंगे कौन-कौन से उपाई करना चाहिए ताकि भोलनात आप से परशन हो जाए और आपके जीवनकाल में सारे परशनिया दूर हो जाए जहां दोस्तों सबसे पले आप सभी को बता दे की दोस्तों भगवान भोलनात पहोती भोले हैं अपने भक्त के घर कभी भी बढ़ चड़ कर नहीं आते जब है कि यह तीन दिनों के अंदर भगवान भोलनात आपके घर आए हैं जहां दोस्तों इसका उपरान दोस्तों आप सभी को बता दे की अधि आपके जीवनकाल में कोई ऐसा साधू बाबा आ जाए जो की मुझे हमेसा हर हर महादेव का नाम लेता हो तो दोस्तों इन से आपको समझ जाना है कि महाकाल आपके घर आए हैं और दोस्तों इनके साथ साथ आपको इन दिनों में कौन-कौन सी गलतिया नहीं करनी है तो दोस्तों इसमें इन वातों को ध्यान में रखना है कि अगर आपके जीवनकाल में इन्हें मदद करने के लिए कोई वस्तू है तो दोस्त भगवान अक्सर ऐसे परिक्छा लेते हैं कि उनका भक्त उनके परती केसा सरधा रखते हैं Το दोस्तो आने वाले इन तीन दिनों में इन बातों को ध्यान रखें गर आप इन बातों को ध्यान रहें helaquinho तो दोस्तों यकीन मानिये कि भोले नाथ आप सब्वे के आने वाले जीवन को सभी मनोकामनाई पूर्ण कर देंगे। तो रुके हुए कारों को पूरा करने के लिए बहुत ही शमय अनुकूल है। अन्य गत्य विद्यों के साथ-साथ पारेवारी मुद्दों पर ध्यान दें। अपने आलस गुसे जेसी अब गुनों पर सुधार करें। कोई विद्यों बनाने से पहले उस पर अच्छी तरह सोच विचार करना आपके लिए कार्या को सुधम बनाएगा। दोस्तों वैबसा में भी किसी कर्मचारी का नकार्तम रवया माहूल में खराब कर सकता है। ये लिए कोई भी फैसला लेने से पहले अनुविर की सला जरूर लें। पांटर से समन्दी जुड़ी बिजनस में कुछ बदलाव समन्दी योजना बनेगी। घर का माहूल सुखद और सांती पुन बना रहेगा, किसी पुरान मित्र से मुलकात होगी, तह पुरान यादय ताजा भी होगी। दोस्तों अपना कार भर दूसरों से बांट लेने से आप अपने वैक्तित कार में भी बहतरी समय वितित कर पाएंगे। दोसरों की राय और गत्ति विदियों पर ध्यान देने की वज़ए खुद पर ही भरोसा रखें। इसे आप अपने दिन चारा को बहुत ही अनुसासित और वैवस्तित तरीके से वेतित कर पाएंगे। और तना आप से भी रात मिलेगी। और दोस्तों बिजनेस समय दिक कोई सरकारी ममला चल रहा है तो दोस्तों भगमान महाकाल के हसीरवात से आपको सफलता मिलना तई है। कारचेतर में कारचारियों और शाहगियों की शलाब्य भी महत्र दिया जाएगा। निस्यति आपको कोई उची सामधान मिलेगा। महिल अपने दिन चार्या में शामिल करना बहुत ही जरूरी रहेगा। दलते मोसम से अपना बचाव रखें खासी जुकाम जिसे एलर्जी होने की आसंका है। चिसता बात करतब के उपाय के बारे में। दोस्तों भोलनात एक मात्र एसे देवता हैं जो मात्र एक लोटा जल से भ प्राप्त होता है। दोस्तों यह उपाय आवशी करें। दोस्तों इन बात करता अपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है। दोस्तों आपका भागे साली रंग पीला है और भागे साली अंक चार है। दोस्तों भागवाल महाकाल का आसिरवात आप सभी को प्र आप तो सच्ची दिल्शे कमेंड बॉक्स में जय महाकाल जरू लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद